एक बार फिर से स्वागत है दोस्तों मेरे channel I am your teacher पर। और आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं कि किस तरीके से हम Facebook Ads के अंदर कस्टम ऑडियंस को क्रिएट कर सकते हैं। उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही नोटिफिकेशन बेल को दबा दीजिए ताकि आप कोई भी वीडियो मिस ना कर दें। तो चलिए दोस्तों देखते हैं कि किस तरीके से हम Facebook के अंदर कस्टम ऑडियंस को अपलोड करने वाले हैं। कस्टम ऑडियंस को क्यों और कब यूज़ करते हैं? कस्टम ऑडियंस को यूज़ करने का जो मेन मोटिव होता है, हम चाहते हैं कि हमारी जो ऐड है वो सिर्फ और सिर्फ इन्हीं नंबर्स पे या इन्हीं ईमेल आईडीज़ पे लोगों को शो हो, ठीक है। जिन ईमेल आईडी का डेटा आपके पास है या जिनसे आपने कस्टम ऑडियंस बनाई है, ठीक है। तो चलिए देखते हैं कि किस तरीके से हम कस्टम ऑडियंस को बनाते हैं। सबसे पहले आपको आना है आपके Facebook Ads मैनेजर पे, ठीक है। Facebook Ads मैनेजर पे आ गए। Facebook Ads मैनेजर पे आने के बाद आप यहाँ देखेंगे लेफ्ट साइड पे आपको यहाँ ऑडियंस का सेगमेंट मिलेगा, ठीक है। ऑडियंस पे क्लिक करेंगे, ठीक है। ऑडियंस पे क्लिक करने के बाद आप क्लिक करेंगे क्रिएट ऑडियंस, उसके बाद आप क्लिक करेंगे कस्टम ऑडियंस पे, ठीक है। कस्टम ऑडियंस पे क्लिक किया, इसके बाद आप यहाँ पर क्लिक करेंगे कि ये कहाँ का सोर्स है, तो ये आपकी कस्टमर लिस्ट है, तो हम इस पर कस्टमर लिस्ट पे क्लिक करते हैं। यहाँ से कुछ भी सेलेक्ट नहीं करेंगे, इसको ऐसे ही रहने देंगे। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद आप यहाँ देखेंगे आपके पास बहुत सारी, ठीक है, आपके पास किस किस तरीके से आप कस्टम डेटा को बना सकते हैं, आइडेंटिफायर्स बता रखे हैं, ठीक है। नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे, ठीक है, यहाँ नो पे क्लिक कर देते हैं, नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं। अब आपके पास या तो आप सी एस वी फॉर्मेट में डाल सकते हैं या तो टेक्स्ट फॉर्मेट में डाल सकते हैं, ठीक है। तो क्लिक करते हैं अपलोड फाइल पे, हमने एक ऑडियंस बना के ऑलरेडी रखी हुई है, ठीक है, टेक्स्ट फॉर्मेट में। इस पर क्लिक करते हैं, ओपन पे क्लिक करते हैं, ठीक है। इस ऑडियंस का नाम क्या है वो दे सकते हैं हम यहाँ, नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं, ठीक है। यहाँ ये देखिए मैप हो चुका है जो भी हमने नंबर्स डाले थे, ठीक है। आप जो भी अगर आप नंबर्स डालते हैं तो नंबर्स के आगे आपको इंटरनेशनल फॉर्मेट रखना है, ठीक है। आपकी कंट्री का कोड और जो भी Mobile नंबर है वो होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद हम क्लिक करते हैं इंपोर्ट एंड क्रिएट पे, ठीक है। जितने भी नंबर्स हैं यहाँ पर आपको दिख जाएगा कि अपलोड हो गए, ठीक है। यहाँ देखिए आपको 462 दिखाई दे रहा है, हमारे पास इतने ही नंबर थे जो हमने अपलोड किए हैं, ठीक है। अपलोड करने के बाद आप यहाँ देखेंगे कि आपको आ चुका है कि आपके टोटली कितने नंबर्स अपलोड हो चुके हैं, ठीक। डन पे क्लिक करते हैं। अब आप यहाँ देखेंगे कि आपकी जो कस्टम ऑडियंस है वो पॉपुलेट हो रही है, ठीक है। यहाँ पॉपुलेटिंग दिखा रहा है। कुछ टाइम बाद आप देखेंगे कि उसके अंदर कितने लोग हैं या जो यूज़र्स हैं वो अवेलेबल हैं या जिन पे आप टारगेटिंग कर सकते हैं। आशा करता हूं दोस्तों आपको समझ में आ गया होगा कि आप किस तरीके से Facebook के अंदर कस्टम ऑडियंस को बना सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा। इस पूरे प्रोसेस को करते हुए अगर आप किसी स्टेप पे अटक गए हों तो आप उसके लिए हमें कमेंट कर सकते हैं। और अब तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही नोटिफिकेशन बेल को दबा दीजिए ताकि आपको भी वीडियो मिस ना कर दें। एक बार फिर मिलते हैं दोस्तों किसी और वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।